Hello and welcome to GS EasyTech. मैं हूं गोपाल शर्मा और जैसा कि आप जानते हैं मैं आपके लिए अच्छे से अच्छे टिप्स एंड ट्रिक्स वाले वीडियो लेके आता रहता हूं। और अभी टॉपिक चल रहा है विंडोज़ 10 और 11 के बारे में, और इस सीरीज़ में मैं लेके आया हूं आपके लिए नया टिप जिसका नाम है pc manager. जी हाँ, आपने सही सुना, ये हालांकि अभी बीटा वर्जन में है, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट ने ये टूल बड़े कमाल का बनाया है। इस एक टूल में वो सारी चीज़ें डाल दी हैं जिनसे आप अपने पीसी को बस कुछ क्लिक में सुपर फास्ट कर सकते हैं। हमेशा से ही ये नीड रही है कि कंप्यूटर स्लो हो जाते हैं तो उन्हें फास्ट करना काफ़ी लेंदी हो जाता है। बहुत सारे टास्क परफॉर्म करने पड़ते हैं, जैसे टेम्प क्लीन करना पड़ता है, प्रीफेच फाइल वगैरह क्लीन करने पड़ते हैं, स्टोरेज सेंस देखना पड़ता है, एंटीवायरस को अपडेट करना पड़ता है, सिस्टम को अपडेट करना पड़ता है। तो ये सारी जो मुसीबतें हैं ना, इनको एक ही टूल में डाल दिया है जिससे आप आसानी से एक क्लिक में सारे जो एक्शंस हैं उनको परफॉर्म कर सकते हैं। क्या है, कहाँ से मिलेगा, कैसे होगा, सब कुछ बताऊंगा वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे यूजफुल टॉपिक वाले वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए टॉपिक पे आते हैं और बात करते हैं कि ये हमें कहाँ से मिलेगा। तो सबसे पहले आप अपने इस ब्राउज़र को ओपन कर लें। इस ब्राउज़र ओपन करने के बाद या तो आप सर्च करके जाना चाहते हैं तो सर्च करें pc manager microsoft. इसमें पहला जो आपको लिंक मिलेगा वही आपको ले जाएगा इसके डाउनलोड पेज में। तो इस पे आपको क्लिक करना है और आप पहुंच जाएंगे यहाँ पे इसके डाउनलोड पेज में। यहाँ से एकदम सिंपल इसको डाउनलोड कीजिए, डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। तीस पैंतीस एम बी का फाइल है, बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं। बस इंस्टॉल करने के बाद आपको उसका ऐप नजर आएगा। ये है इसका ऐप, जहाँ पे आपको एकदम सिंपल कर सकते हैं, एकदम सिंपल दो टैब में सारी चीज़ें समा गई हैं। पहला है क्लीनअप और दूसरा है सिक्योरिटी। ठीक है, चलिए एक एक करके चीज़ें समझते हैं ताकि अच्छे से दिमाग में फिट हो जाए और आप इसको सही से इस्तेमाल कर सकें। और हाँ, थैंक यू लिखना नहीं भूलिएगा कमेंट में अगर वीडियो आपको पसंद है और ये आपके लिए यूजफुल हो। तो पहले आते हैं क्लीनअप वाले सेक्शन में। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस मिलते हैं। हेल्थ चेक मिलता है, स्टोरेज मैनेजमेंट मिलता है, प्रोसेस मैनेजमेंट मिलता है और स्टार्टअप मिलता है। और इन सब के ऊपर में मिलता है आपको बूस्ट, जो कि है काफ़ी कमाल का टूल, जिसके द्वारा आप क्विकली अपने रैम को क्लीन कर सकते हैं। अगर आप कोई बड़ा फाइल चला रहे हैं या बड़ा कोई ऐप चला रहे हैं और आपको लग रहा है कि उसमें रैम जो है बहुत ज़्यादा कंज्यूम हो रहा है या दूसरी चीज़ों ने रैम को कंज्यूम कर रखा है, तो आप बूस्ट पे क्लिक कीजिए और ये सुपर फास्ट सारा रैम जो है क्लीन कर देगा। और आप गेम खेल रहे हो या कोई ऐसे फोटोशॉप जैसे बड़े ऐप चला रहे हो तो वो बहुत अच्छे से चलने लगेगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में आते हैं, तो ये है हेल्थ चेकअप। इस पर क्लिक कीजिए और अगर आपके सिस्टम में किसी तरह का इशू है, कोई फाइल क्रैश कर रहा है, किसी तरह का उसमें एरर आ रहा है, तो वो सारी चीज़ें ये खुद ब खुद सर्च कर लेगा। बस आपको प्रोसेस क्लिक करना है और वो सारा जो एरर है उसे सॉल्व कर देगा। यहाँ से बैक पे क्लिक करेंगे और वापस आ जाएंगे। नेक्स्ट है स्टोरेज मैनेजमेंट। हालांकि ये टूल पहले से ही विंडो में था, लेकिन एक जगह आ जाने से इसकी खूबियां थोड़ी बढ़ गई हैं। इनमें दो नई चीज़ जोड़े गए हैं, एक है डीप क्लीन और मैनेज लार्ज फाइल्स। इसके अलावा मैनेज ऐप और स्टोरेज सेंस तो पहले से ही अवेलेबल था। अगर आपने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो उस पर मैंने ये सारी चीज़ें बताई थी। खैर कोई बात नहीं, अगर नहीं देखा तो कमेंट में बता दीजिए, मैं नए इनके वीडियोज़ भी आपके लिए ले आऊँगा। तो यहाँ पे डीप क्लीन एक कमाल का ऑप्शन मिलता है, जिसके द्वारा आप सिस्टम के उन फाइलों को भी डिलीट कर सकते हैं जो सिंपली बाकी सेंस के द्वारा डिलीट नहीं होते हैं, जिसमें डीप फ्रीज वगैरह में कह सकते हैं कि जैसे विंडो प्रीफेच वगैरह हो गए हैं, ये टेम्प फाइलें हो गए हैं, सिस्टम के अपडेट्स हो गए हैं, इंटरनेट एक्सप्लोरर के केच फाइल वगैरह हो गए, इनको भी आप यहाँ से ईजिली क्लीन कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन में आते हैं, मिल जाता है मैनेज लार्ज फाइल, और ये कमाल का है। कभी-कभी क्या होता है कि बहुत सारी फाइलें हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं और वो इतने बड़े होते हैं और इतना ज़्यादा स्पेस कवर कर लेते हैं, लेकिन हम लोग भूल जाते हैं। तो ये एक क्लिक में आपके सिस्टम में जहाँ जहाँ जितनी बड़ी बड़ी फाइलें हैं उन सबको सर्च कर लेगा, चाहे वो किसी कैटेगरी के हों, चाहे डॉक्यूमेंट्स के हों, पिक्चर्स के हों, कंप्रेस्ड फोल्डर हों, वीडियो हों, ऑडियो हों, या कई दूसरे तरह के फाइलें जैसे जिप वगैरह हैं, तो उनको भी ये निकाल लेगा और फिर आप देख सकते हैं कि वो आपके यूज़ के हैं या नहीं है। अगर नहीं है तो बस उन्हें डिलीट कर दीजिए, बेकार में कचरा रखने से कोई फ़ायदा नहीं है। चलिए बैक आते हैं। नेक्स्ट है मैनेज ऐप। यहाँ से आप अपने ऐप्स को इंस्टॉल अनइंस्टॉल कर सकते हैं, उन्हें ब्लॉक कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से मिल जाएंगी। इसके बाद आता है स्टोरेज सेंस, जिससे आपको ये पता चल जाता है कि आपके सिस्टम में जो हार्ड डिस्क है या एसएसडी वगैरह है वो कितना भर चुका है, कितने दिनों में ये उसको सेंस करे। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है एवरी डे, वीक में या मंथ में, या हर बार जब वो भरेगा तब आपको मैसेज दे। इन चीज़ों के लिए आप स्टोरेज सेंस को इनेबल कर लें, जिससे ऑटोमेटिकली पता चलते रहे कि आपके हार्ड डिस्क में कितना स्पेस बचा हुआ है और कितना यूज़ हो चुका है। तो यहाँ इसको ऑन करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट में आते हैं, इसके लिए पहले बैक पे क्लिक करते हैं और नेक्स्ट हमारा जो है सेशन वो है प्रोसेस मैनेजमेंट। इस पे क्लिक करके आप ये पता कर सकते हैं कि कौन-कौन से सर्विसेज अभी रनिंग है जिनसे आपको एक्स्ट्रा मेमोरी कंज्यूम हो रहा है। अगर आपको लगे कि वो बेकार के चल रहे हैं तो बस उन्हें क्लिक कीजिए, एंड कीजिए और आपके सिस्टम को एक्स्ट्रा मेमोरी मिल जाएगा। इसके बाद आता है स्टार्टअप ऐप, जिससे आप ये तय कर सकते हैं कि कौन-कौन से ऐप ऐसे हैं जो अननेसेसरी हैं और स्टार्ट होते समय आपके मेमोरी को यूज़ कर रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं, तो उनको बस यहाँ से डिसेबल कर दीजिए, बात खत्म। नेक्स्ट में है सिक्योरिटी टैब। अगर इस पर आप क्लिक करते हैं तो सिक्योरिटी से संबंधित सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिसमें पहला आपको ऑप्शन मिलता है विंडो अपडेट का। इसको क्लिक करके आप विंडो को अपडेट कर सकते हैं। दूसरा है ब्राउजर प्रोटेक्शन का, ये कमाल का है, इसको ऑन कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, आपके ब्राउजर पे एक्स्ट्रा कुछ ऐसे चीज़ें आ जाती हैं या ऐसे कुछ प्लगइन्स वगैरह आ जाते हैं जो आपके ब्राउज़र को हैंग कर देते हैं, आपके सिस्टम पे वायरस आ जाते हैं, तो इनको इनेबल कर देने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन ये अभी फ़िलहाल एज ब्राउज़र पे ही काम करता है, बाकी दूसरे ब्राउज़र पे काम नहीं करता। और मैं कहता हूँ कि Edge browser super fast browser है, इसको यूज़ किया कीजिए, बाकी ब्राउज़र को यूज़ मत कीजिए, उसमें बहुत ज़्यादा एड्स आते हैं, जबकि एज ब्राउज़र में ये इशू नहीं होता। तो उसके लिए आप ब्राउज़र प्रोटेक्शन को ऑन कर सकते हैं और ये इशू खत्म हो जाएगा। और एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम जो होता है वो है पॉपअप का। तो आप यहाँ से पॉपअप को भी इनेबल कर सकते हैं, जिससे पॉपअप जो है वो डिसेबल हो जाएगा। जहाँ कहीं भी आपको पॉपअप मिलते हैं उन चीज़ों को आप इससे डिसेबल कर सकते हैं। इसके ऊपर में आपको मिल जाता है स्कैन का ऑप्शन, जिसके द्वारा आप क्लिक करके अपने सिस्टम को स्कैन कर सकते हैं अपने डिफेंडर एंटीवायरस के द्वारा, और आपका कंप्यूटर में किसी तरह का वायरस वगैरह हो तो वो भी सॉल्व हो जाता है। तो ये एक टूल ये सारे काम कर देता है और ये सबसे कमाल की बात है कि एब्सोल्युटली फ्री है, एक पैसा आपको खर्च करना नहीं है। और सबसे अच्छी बात ये है कि माइक्रोसॉफ्ट का है तो पूरी तरह से ट्रस्टेड है। तो आपको कैसा लगा ये टूल मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया हो तो यस करें, पसंद नहीं आया हो तो नो करें। आगे के रिव्यू मैं इसी के हिसाब से दूंगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ कीजिए शेयर, और ऐसे ही यूजफुल वीडियो के टिप्स एंड टॉपिक्स के नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। हम मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।